नमस्कार आप देख रहे हैं यमुना मिशन समाचार करते हैं शुरुआत आज के पंचांग के साथ आज सोमवार है विक्रम समवत दो हजार अठेतर भादरपद माहा शुकल पक्ष की पूने माति थी तदनुसार आज दिनांग 20 सितंबर सन दो हजार एक्किस है और आईए अब देदेते हैं आपको जानकारी श्री यमुना जी की मंगला आर्थी के समय के संदर्ब में श्री यमुना जी की मंगला आर्थी विश्राम घाट पर की जाती है प्राते साड़े पांच बचे श्री यमुना जी की मांगला आरती गव घाट यमुना मिशन मार्ख प्रती जाती है लाते 6 बजे और आये अब आपको देदें जानकारे स्री यमुना जी की संध्या आरती के समय के संधर में विश्टाम घाट पर संध्या आरती का समय है साएं साड़े साथ बजे, ठकुरानी घाट पर आरती का समय है साएं साड़े छे बजे, ग्रमान घाट, केसी घाट और गवु घाट पर संध्या आरती का समय है साएं साथ बजे, जानकी घाट सुदर्शन घाट पर आती का समय है साइं साड़े 6 बजे सूरज घाट संध्या आती का समय है साइं साड़े 6 बजे अब दे देते हैं आपको जानकारी ब्रज के प्रमुख मंदिरों की समय के संदर्व में श्री मुखार बिन्द जतिपुरा का प्राथे काली समय है प्राथे साथ बजे से दोपेर साढ़े बारे बजे तक, साय काल साढ़े चार बजे से रात री साढ़े आट बजे तक रम्मन रिती धाम का समय है राते 7 बजे से सुभा 10.30 बजे तर श्री राधा रमन वंदिर का प्राते काली समय है प्राते 5 बजे से दोपहर 12 बचकर 15 मिनेट तक साइकालीन समय है साइ 6 बजे से रात री 9 बजे तर संतों की अम्रत्वानी क्रम में आए आज सुनते हैं उदासीन पंचारती अखाड़ा के महेंत पुज्य अद्वेदानंद जी महराज के आशिर वचर आशिर वचर और बसंदरा ये जहां प्रकट हुए वो भी पुन्यवत्वी वो भी गदगद हो रहे हैं ऐसा लाल प्रकट हुआ है जिसने आकर के यहां पर ये सेवा कारी किया और यहां से तो अपको मतरा और कुम्दा मतरा पर एक हो गया और कालंदी के दर्सन करते हुए चल को यहां तो आर यह कार्य रुकेगा थोड़ी ना दू के नहीं यह तो चलता ही रहेगा चल गया है तो चले का रुपने को यहां और हुए अब बता दें आपको आज का ताप्मान देगा 26 घुटरी सेलसेस अधिक्तम ताप्मान रहेगा 33 घुटरी सेलसेस दोबहर तक आस्मान साफ रहेगा उसके बाद आस्मान कुछ चित्रों में च्छाई रहेंगे और हल्की भूदाबादी की भी संभावना है ये थे आज के मुख्य समाजार अगले अंक में आपसे पुने भीट होगी तब तक के लिए स्वीकार कीजिए हमारा नमस्कार